Hello everyone, welcome to MYUPSC. Madhya Pradesh Assistant Professor की Test Series तो रेगुलर करवा रहे हैं हम, जिन्होंने Test Series ज्वाइन कर रखी है Test Series रेगुलर करवा रहे हैं, नोट्स रेगुलर सेंड कर रहे हैं, करंट अफेयर्स भी आपको सेंड किया जा रहा है। पिछले कुछ टाइम से, थोड़े टाइम से है जो इस महीने हेल्थ इशू था तो यहाँ पे आपको क्लासेज नहीं करवाई जा रही थी। कई बार क्या होता है कि लंबे टाइम तक ब्रेक नहीं लेते हैं रेगुलर, दो तीन महीने तक ज़्यादा काम हो जाता है तो फिर उसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाती है। इसकी टोटल दस क्लासेज हो चुके हैं, अब आगे काम रेगुलर करेंगे। कोई भी क्वेरी है, कोई भी डाउट है, आप पूछ लीजिएगा। Test Series ज्वाइन कर लीजिए, आपकी रेगुलरिटी बनी रहेगी। Test Series आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है, उसमें पूरा सिलेबस कवर करवाया जाएगा, आपके सिलेबस का रिवीजन भी करवाया जाएगा। तो आप निश्चिंत रहिए पेपर फर्स्ट के लिए अगर आप Test Series ज्वाइन करते हैं तो और कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है। आज का जो हमारा टॉपिक है, ये टॉपिक है रिवर सिस्टम। इंपॉर्टेंट टॉपिक है सबसे ज़्यादा, river and drainage system of Madhya Pradesh. देखिए जो इम्पोर्टेंट रिवर्स है मध्य प्रदेश की, एक एक करके हम सबको डिटेल में पढ़ेंगे और जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं वो भी हम चर्चा करेंगे। जैसे कि ज़्यादातर पूछा जाता है कि रिवर कहाँ से ओरिजिनेट होती है, उसका उद्गम स्थल क्या है। दूसरा पूछ लिया जाता है कि इसको और किस नाम से जाना जाता है। तीसरा पूछ लिया जाता है उसकी सहायक नदियां ट्रिब्यूटरीज कौन कौन सी है। चौथा पूछ लिया जाता है कि इनमें से कौन से जिलों से होके ये पास हो रही है, कितने जिलों से होके रिवर गुजरती है। इस तरीके से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। एक एक करके हम इन सभी रिवर्स को, जो ये इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं, सभी को हम डिस्कस करेंगे। आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं नर्मदा रिवर को। नर्मदा रिवर, इसका ओरिजिन कहाँ से होता है, ये कहाँ से निकलती है? नर्मदा रिवर है ये अमरकंटक के प्लेट्यू से निकलती है और अमरकंटक प्लेट्यू है यहाँ पे अनूपपुर जिले में, मध्य प्रदेश के अनूपपुर जिले में अमरकंटक प्लेट्यू से नर्मदा रिवर निकलती है। इसका ओरिजिन यहीं से होता है। मध्य प्रदेश की लाइफलाइन है। टोटल एक हजार सतहत्तर किलोमीटर ये मध्य प्रदेश में बहती है। इसके बाद में फिर ये उधर गुजरात साइड निकल जाती है। मध्य प्रदेश की सबसे लंबी रिवर भी है ये और इंडिया की बात करें तो फिफ्थ लॉन्गेस्ट रिवर है भारत की, पांचवी फिफ्थ लॉन्गेस्ट इंडिया की और मध्य प्रदेश की सबसे लंबी रिवर है ये। इसके बारे में और डिटेल से देखते हैं हम। इसको लोकल जगह कहीं-कहीं रेवा भी कहा जाता है, रेवा नदी। एक जो हमें ध्यान में रखना है इंपॉर्टेंट कि ये मध्य प्रदेश में किन जिलों से होके गुजरती है। तो देखिए, अमरकंटक जो अनूपपुर जिले में है, यहाँ से ओरिजिनेट होती है। इसके बाद ये एक नदी है जो पश्चिम की तरफ बहती है, नर्मदा और ताप्ती नदी है, ये पश्चिम की तरफ बहती है और जो नदियां पश्चिम की तरफ बहती है वो अरेबियन सी में जाके मिलती है, और जो पूर्व की तरफ बहती है वो बे ऑफ बंगाल, बंगाल की खाड़ी में जाके मर्ज होती है, मिल जाती है। नर्मदा रिवर है, इसका एंड कहाँ पे होता है? इसका एंड होता है गल्फ ऑफ खंबात में, खंबात की खाड़ी में। अभी कहाँ होके जाती है? अनूपपुर। अनूपपुर के बाद में मंडला, जबलपुर, ये इधर से देखिए यहाँ से जाती है ये, ये जो एरिया है जबलपुर, डिंडोरी, मंडला, इसके बाद में नरसिंहपुर, होशंगाबाद, रायसेन, ये जिले हैं जहां से होके ये नर्मदा रिवर फ्लो करती है। खरगोन है, देवास है, ये सभी इसमें आते हैं। धार है, और ये अलीराजपुर के बाद में फिर ये इधर गुजरात में चली जाती है। आपको जिले ध्यान में रखने हैं, मांडला, जबलपुर, नरसिंहपुर, नरसिंहपुर, होशंगाबाद, रायसेन, सीहोर, खंडवा, खरगोन, देवास, अनूपपुर, धार, हरदा, डिंडोरी, बारवानी और अलीराजपुर। ये इसका फ्लो है नर्मदा रिवर का। अब ये महाराष्ट्र और गुजरात में बहते, देखिए यहां से ये कुछ एरिया, ये जो नीचे है महाराष्ट्र, इधर है गुजरात, तो यहाँ थोड़ा ये नीचे देखेंगे आप तो ये इधर कौन सा एरिया है महाराष्ट्र का, अमरावती हो गया, इधर नागपुर हो गया, नीचे अकोला है। ये रीजन जो विदर्भ रीजन है महाराष्ट्र का, वो रीजन है जो गुजरात के साथ बॉर्डर शेयर करता है। तो आप इसको जरूर पढ़िएगा, इसके नोट्स आपको सेंड कर दिए जाते हैं। मध्य प्रदेश की जीवन रेखा कहा जाता है इसको। अनूपपुर जिले से निकलती है, अमरकंटक के पठार से। अब अनूपपुर जिले की बात करें तो अनूपपुर जिला है, इसका मुख्यालय भी अनूपपुर है। ये यहाँ पे, और ये इधर देखिए छत्तीसगढ़ के साथ इसकी, इसका बॉर्डर लगा हुआ है। और अनूपपुर जिला है, ये कब बना है? अनूपपुर जिला 2003 में बना है।
अनूपपुर को जिला बनाया 2003 में। किससे? ये जो शहडोल है, शहडोल से अलग होके और अनूपपुर 15 अगस्त 2003 को शहडोल का विभाजन करके नया जिला बनाया गया है और इसका हेडक्वार्टर भी अनूपपुर ही है और अनूपपुर जिले में ही है ये अमरकंटक प्लेट्यू। और अमरकंटक प्लेट्यू के बारे में वैसे तो आपको पहले भी बताया जा चुका है, इसको थोड़ा सा नेक्स्ट पेज पे ले लेते हैं। अनूपपुर के इसके अमरकंटक के बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं, लेकिन फिर भी ये अनूपपुर जिले में ये ध्यान रखना है। और जो विंध्याचल रेंज और सतपुड़ा रेंज, इन दोनों का जहां मीटिंग पॉइंट है, जहां पे विंध्याचल रेंज और सतपुड़ा रेंज मिलती है, वो है Maikal mountain range. Maikal mountain range है। और मैकल माउंटेन रेंज ये कहाँ है? अनूपपुर जिले में, और यहीं पे मैकल माउंटेन रेंज में ही है अमरकंटक। अमरकंटक यहीं पे है, यह आपको ध्यान में रखना है। और अमरकंटक से इस मैकल माउंटेन रेंज से तो आपको क्या कंफर्म हो गया है अब एक चीज कि अमरकंटक मैकल माउंटेन रेंज में है और नर्मदा रिवर कौन सी पर्वतमाला से निकलती है? मैकल पर्वतमाला से निकलती है, जो विंध्याचल और सतपुड़ा का मिलन क्षेत्र है, मीटिंग पॉइंट है। और यहाँ से ये जो मैकल माउंटेन रेंज में अमरकंटक है, यहाँ से न सिर्फ नर्मदा बल्कि सोन रिवर भी यहीं से निकलती है, सोन रिवर और एक जोहिला रिवर है, ये दो नदियां और यहीं से निकलती है। और अमरकंटक ये एक होली प्लेस भी है, हिंदू धार्मिक प्लेस है, यहाँ पे तीर्थ स्थल है। और अमरकंटक में भी स्पेसिफिक पूछा जाता है आपसे, तो अमरकंटक में जगह है नर्मदा कुंड, ये अमरकंटक में नर्मदा कुंड है, नर्मदा कुंड से ये नर्मदा रिवर निकलती है। इससे रिलेटेड और जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं नर्मदा रिवर से, ओमकारेश्वर का पूछ लिया जाता है। ओम-, ओमकारेश्वर एक हिंदू टेम्पल है जो मध्य प्रदेश में कहाँ पे है? खंडवा जिले में है। और नर्मदा नदी के बीच में मांधाता या जो शिवपुरी नामक एक आइलैंड है, द्वीप है, वो स्थित है। तो इसका क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कई बार कि ओमकारेश्वर द्वीप किस नदी पे स्थित है, तो ये शिवपुरी द्वीप है या मांधाता द्वीप है, यहाँ पे है ओमकारेश्वर। भगवान शिव के जो बारह ज्योतिर्लिंग है उनमें से एक है ओमकारेश्वर, उसकी बात हो रही है, ये ध्यान रखना है आपको।
देखिए इसका और जो क्वेश्चन पूछा जाता है, पूछ लिया जाता है कई बार कि निम्न में से किस नदी को रहस्यमयी नदी का नाम से जाना जाता है, तो ये नर्मदा ही है जिसको दिव्य और रहस्यमयी नदी के नाम से जानते हैं और इसका वर्णन चारों वेदों में है। इस रिवर का नर्मदा रिवर है, इसका चारों वेदों में इसका जिक्र है। इस और इसके अलावा आप देखेंगे स्कंद पुराण में इसका जिक्र है, रामायण महाभारत इसमें भी नर्मदा रिवर का जिक्र है, जो अमरकोश है उसमें भी नर्मदा नदी का जिक्र है, कालिदास का जो ग्रंथ है उसमें भी नर्मदा रिवर का जिक्र है। कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है आपको कि नर्मदा को सोम प्रभा, सोम प्रभवा किसने कहा है, किस ग्रंथ में कहा, तो कालिदास का जो है ग्रंथ उसमें नर्मदा को सोम प्रभवा कहा गया है। अमरकोश में भी नर्मदा को सोमो प्रभवा कहा गया है और रघुवंश में भी नर्मदा का उल्लेख है। जो मेघदूत है, मेघदूत में भी इसका नर्मदा का उल्लेख है। आप सबको पता होगा ये ये रघुवंश मेघदूत, मेघदूत भी ये जो कालिदास है उसका ही एक रचित ग्रंथ है। इसके अलावा जो रघुवंश है ये इसमें भी जिक्र है। तो ये सभी जगह इस रिवर का, नर्मदा रिवर का जिक्र है। अब हमें इंपॉर्टेंट क्या देखना है, कहाँ से निकलती है नर्मदा, ये हमने पढ़ लिया। मैकाल रेंज, अनूपपुर जिला, अमरकंटक से निकलती है। इसके अलावा इसका जिक्र कहाँ कहाँ है ये पढ़ लिया हमने। और इम्पोर्टेंट ये कि ये कहाँ पे जाके मर्ज होती है, तो नर्मदा रिवर है ये खंबात की खाड़ी में जाके गिरती है। खंबात की खाड़ी कहाँ पे है, अरेबियन सी में है। खंबात की खाड़ी आपने देखा होगा, ये एक ट्रायंगुलर शेप की, तिकोनी शेप की एक ये खाड़ी है जो गुजरात का जो कोस्टल एरिया है, समुद्र सागर तट है, वहां पे है, जिसमें एक तरफ तो है गुजरात का काठियावाड़ पेनिनसुला या काठियावाड़ रीजन और दूसरी तरफ है इसका मुंबई, जो महाराष्ट्र का शहर है मुंबई, वो है। इन दोनों के बीच में है ये खंबात की खाड़ी। ये इम्पोर्टेंट थे। इसके अलावा एक और <coughs> जो हमें ध्यान में रखना है इसका भेड़ा घाट, इससे भी क्वेश्चन पूछा जाता है, नर्मदा का जिक्र आता है तो, क्योंकि ये इससे पास होती है भेड़ा घाट से होके। और ये भेड़ा घाट कहाँ पे है, जबलपुर जिले में है भेड़ा घाट।
जबलपुर में है। और नर्मदा जैसा कि जबलपुर से होके निकलती है तो जबलपुर मेन सिटी जो है उससे लगभग 15-20 किलोमीटर दूर है ये भेड़ाघाट है जो जो जबलपुर मुख्यालय है वहां से। और जबलपुर नर्मदा नदी के किनारे बसा हुआ है। भेड़ाघाट एक पर्यटन स्थल भी है। और यहाँ पे क्वेश्चन जो पूछा जाता है वो पूछा जाता है धुआंधार वाटरफॉल कहाँ पे है, तो धुआंधार वाटरफॉल नर्मदा रिवर पे ही है, भेड़ाघाट में है, जबलपुर। इसके अलावा एक मंदिर का और क्वेश्चन पूछा जाता है, चौसठ योगिनी मंदिर। जो चौसठ योगिनी मंदिर है वो भी यहीं भेड़ाघाट पे नर्मदा नदी के किनारे ही स्थित है। ये इंपॉर्टेंट थे इससे रिलेटेड, उम्मीद है ये आपके क्लियर हो गया होगा। और इसकी जो ट्रिब्यूटरीज है, सहायक नदियां हैं नर्मदा की, वो भी आपको ध्यान में रखना है। इसकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी जो इंपॉर्टेंट है, लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी बुरनेर, इसके अलावा बंजर, शेर, ये इंपॉर्टेंट लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं। दूधी हो गई, तवा हो गई, गंजल हो गई, जिसमें तवा सबसे बड़ी सहायक नदी है। नर्मदा की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? तवा रिवर है। अब राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज की बात कर लेते हैं, जो दाईं साइड से आके नर्मदा को ज्वाइन करती है। हिरन है, इसके अलावा है हथनी है, पोलर है, ये रिवर राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है, ये राइट साइड से आके मर्ज होती है। यहां से और कोई क्वेश्चन बनता है आपका तो वो डैम का बनता है कि नर्मदा पे कौन से मेजर डैम्स हैं। सरदार सरोवर प्रोजेक्ट, सरदार सरोवर डैम हो गया, महेश्वर डैम है, इसके अलावा एक बागरी डैम है, ये भी पूछ लिया जाता है कई बार, ये भी नर्मदा रिवर पे। दुग्ध धारा, धुआंधार, कपिल धारा, सहस्त्र धारा, ये सभी वाटरफॉल नर्मदा रिवर पे ही है। नेक्स्ट देखते हैं, ये है चंबल रिवर, चंबल नदी का। देखिए कोई भी डाउट है आप जरूर डिस्कस कर लीजिएगा, मैं डिटेल में इसीलिए पढ़ रहे हैं हम ताकि कोई भी क्वेश्चन यहाँ से आए, और ऑब्वियसली यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा। मिनिमम दो क्वेश्चन आप यहाँ से एक्सपेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज तीन चार क्वेश्चन आपके रिवर सिस्टम से, ड्रेनेज सिस्टम से पूछे जाते हैं। चंबल रिवर ये बारहमासी रिवर है जो थ्रू आउट the year बहती है। इसका जो उद्गम स्थल है, चंबल रिवर का उद्गम स्थल मतलब ये कहाँ से ओरिजिनेट होती है, तो चंबल रिवर है, ये ओरिजिन होता है इसका जानापाव की पहाड़ियां हैं, जानापाव की पहाड़ियां, वहां से इसका इसका ओरिजिन होता है चंबल रिवर का, जानापाव माउंटेन्स, वहां से जानापाव माउंटेन है, ये विंध्याचल रेंज का हिस्सा है। और पर्टिकुलर जगह देखेंगे तो यहाँ पे है ये इंदौर जिला, इंदौर जिले में है महू, यहाँ से इसका ओरिजिन होता है महू से। पहले ये इसका नाम था महू, अब महू का नाम बदल दिया गया है क्योंकि इसका पहले महू नाम हुआ करता था, जो इंदौर जिले में ये, ये नगर है एक तरीके से। और ये महू किसके लिए फेमस है, क्वेश्चन पूछा जाता है कई बार, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म कहाँ हुआ था, तो डॉक्टर अंबेडकर का जन्म यहीं इंदौर में, ये नगर है महू, यहाँ पे हुआ था। और अब इस महू का नाम चेंज करके और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर कर दिया गया है। तो कंफ्यूज नहीं होना, महू की जगह अगर आपको ऑप्शन में दे दिया जाता है अंबेडकर नगर, तो अंबेडकर नगर भी सही है इसका आंसर। एक क्वेश्चन जो पूछा जाता है चंबल रिवर से रिलेटेड कि इसको प्राचीन नाम क्या है या चर्मण्यवती प्राचीन नाम किस नदी का है, तो चर्मण्यवती प्राचीन नाम चंबल का ही है। इसकी जो टोटल लेंथ है लगभग 965 किलोमीटर इसकी टोटल लेंथ है, जिसमें से मध्य प्रदेश में अराउंड 320 किलोमीटर है। ये मध्य प्रदेश की सेकंड लार्जेस्ट रिवर है, सेकंड लार्जेस्ट रिवर है ये। मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश, राजस्थान, इनमें फ्लो करती है। अब ये कहाँ से फ्लो करती है, तो चंबल रिवर फ्लो करती है साउथ टू नॉर्थ, साउथ से नॉर्थ की तरफ, दक्षिण से उत्तर की तरफ ये बहती है चंबल रिवर। देखिए अभी देखिए आप, इंदौर है, इंदौर से फिर ये रतलाम, then Ujjain, ये ये इसमें यहाँ होके बहती है, इंदौर, धार, रतलाम, उज्जैन, इन जिलों में होके चंबल नदी बहती है मध्य प्रदेश में। इसके अलावा आप देखेंगे यहाँ से इंदौर, धार, उज्जैन, रतलाम, आगे फिर ये मंदसौर, नीमच, इधर होकर फिर फाइनली ये इटावा है, वहां पे यमुना में मर्ज कर जाती है। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि चंबल यमुना में कहाँ मर्ज करती है, तो वो है इटावा, उत्तर प्रदेश में। इटावा है, ये यहाँ मर्ज कर जाती है उत्तर प्रदेश में।
राजस्थान में फ्लो करती है ये, क्योंकि ये जो नीमच, मंदसौर, इसके बाद में यहाँ राजस्थान शुरू हो जाता है। तो राजस्थान में ये जो एरिया है ये राजस्थान का एरिया है, कोटा, झालावाड़ ये एरिया है, इसमें चंबल रिवर बहती है। अब आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सी सिटी है जो चंबल नदी के किनारे पे है, तो मुरैना है, श्योपुर है, महू है जो डॉक्टर अंबेडकर नगर हमने पढ़ा, धार है, रतलाम है, ये शहर चंबल नदी के किनारे पे है। हम इसको थोड़ा सा नेक्स्ट पेज में लेके समझ लेते हैं। चंबल नदी के किनारे कौन से शहर हैं? मुरैना, श्योपुर, अंबेडकर नगर, धार और रतलाम। ये मध्य प्रदेश की बात हो रही है, अदरवाइज तो आगे जाएंगे आप तो फिर कोटा है, झालावाड़ है, सवाई माधोपुर है, राजस्थान के जिले हैं, ये भी इसी में यहीं होके फ्लो करती है। इसकी ट्रिब्यूटरीज कौन सी है, चंबल नदी की सहायक नदियां कौन सी है, तो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी कौन सी है, राइट बैंक ट्रिब्यूटरी कौन सी है, ये हमें पढ़ना है। लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है बनास नदी, इसकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है। इसके अलावा मेज है, ये भी इसकी ट्रिब्यूटरी है। राइट बैंक ट्रिब्यूटरी में बात करें तो पार्वती रिवर है, इसकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है। और मध्य प्रदेश के हिसाब से देखें तो काली सिंध रिवर, इसकी काली सिंध और ये क्षिप्रा रिवर दो इंपॉर्टेंट रिवर है मध्य प्रदेश की, जो इसकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है। अदर जो रिवर्स है ये सब राजस्थान की रिवर है, बनास, पार्वती, मेज, ये सब राजस्थान के। तो क्षिप्रा और काली सिंध दोनों मध्य प्रदेश में है और ये राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है इसकी। एक क्वेश्चन पूछा जाता है गली इरोजन का, चंबल की वजह से जो गली इरोजन होता है ये कहाँ पे होता है, तो ये होता है जो मुरैना और भिंड है इन जिलों में, मुरैना और भिंड जिलों में। इस पे कौन से डैम बने हुए हैं? गांधी सागर डैम है, राणा प्रताप सागर डैम और जवाहर सागर डैम है, ये चंबल नदी पे बने हुए हैं। कोटा बैराज है, ये भी चंबल नदी पे ही बना हुआ है, ये ज्यादातर राजस्थान में। यहाँ से जो एक क्वेश्चन पूछा जाता है वाटरफॉल का, चचाई वाटरफॉल, ये पहले हाईएस्ट वाटरफॉल हुआ करता था, लेकिन अब हाईएस्ट वाटरफॉल नहीं है, ये चचाई वाटरफॉल है जो ये सेकंड हाईएस्ट हो गया है। तो ये भी चंबल नदी पे ही है।
तो जो हाईएस्ट वाटरफॉल की हम बात कर रहे थे, ये चचाई नहीं है अब। जो अभी हाईएस्ट वाटरफॉल है मध्य प्रदेश में ये है बाहुती, बाहुती वाटरफॉल है, बाहुती जलप्रपात। ये रीवा जिले में है मध्य प्रदेश में। और किस नदी पे है? देखिए ये सेलार रिवर पे है। सेलार रिवर, सेलार आगे जाके मिलती है बीहड़ में, और बीहड़ है ये आगे जाके मिलती है तमसा रिवर में। इस तरीके से है ये, तो आपको ध्यान में रखना है। हाईएस्ट वाटरफॉल का एक क्वेश्चन आजकल पूछा जा रहा है इसमें है। जो तमसा रिवर है इसको टॉन्स रिवर के नाम से भी जानते हैं। टॉन्स रिवर भी इसी को ही कहते हैं, तमसा रिवर को। मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में बहती है और आगे जाके गंगा में मर्ज हो जाती है। जो मध्य प्रदेश का मेहर जिला है उसमें जो कैमूर पर्वतमाला है वहां पे है ये तमसा कुंड, और वहां से तमसा रिवर निकलती है। तो बहुत इंपॉर्टेंट रिवर है, इसका क्वेश्चन अक्सर पूछ लिया जाता है एग्जाम में। तो हम बात कर रहे थे चंबल नदी की। एक बार ओवरव्यू देख लेते हैं। चंबल नदी ये यमुना की सहायक नदी है। जानापाव के पर्वत से, जानापाव जो माउंटेन है वहां से निकलती है। इसको महू जिले से निकलती है, महू से, महू नगर है इंदौर जिले में, और अब इसका नाम महू का चेंज करके कर दिया डॉक्टर अंबेडकर नगर, तो वहां से निकलती है। इसका जो प्राचीन नाम है चर्मण्यवती है। जानापाव पर्वत है, इसको कई बार कंफ्यूज करने के लिए आपको वांगचू पॉइंट भी दे दिया जाता है, बांगचू पॉइंट। तो ये बांगचू पॉइंट और जानापाव पर्वत एक ही है। बांगचू पॉइंट ये यहीं पे है जानापाव पर्वत में। अब इसकी सहायक नदियों की हम बात कर रहे थे तो काली सिंध और शिप्रा ये दो मेन राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है जो मध्य प्रदेश में। इसके अलावा एक और है कुनू रिवर, कुनू रिवर भी इसकी सहायक नदी है। तो तीन नदियां इसकी आपको इंपॉर्टेंट ध्यान में रखनी है, क्षिप्रा, काली सिंध और कुनू। इनको भी हम आगे पढ़ेंगे एक एक करके, क्षिप्रा, काली सिंध, कुनू सभी को हम एक एक करके पढ़ेंगे। क्षिप्रा है ये एक ऐतिहासिक रिवर है, क्योंकि क्षिप्रा नदी है यहाँ पे कुंभ का मेला लगता है, जो बारह साल में लगता है एक बार कुंभ का मेला अलग अलग जगह, चार साल में एक बार, तो वो तीन चार जगह लगता है, तीन जगह तो वो उज्जैन में लगता है। यहाँ पे क्षिप्रा नदी के पे ही है उज्जैन, इसी के किनारे बसा हुआ है। और जो ज्योतिर्लिंग है उनमें से एक ज्योतिर्लिंग महाकालेश्वर है, वो यही है क्षिप्रा नदी के किनारे उज्जैन में। मालवा की गंगा भी कहते हैं, इसके बारे में आगे डिटेल से पढ़ेंगे हम।
मध्य प्रदेश की बात करते हैं तो जैसा हमने पढ़ लिया कौन कौन से जिलों से होके निकलती है, धार है, उज्जैन है, रतलाम है, मंदसौर है, भिंड और मुरैना, ये छह जिलों से होके और चंबल निकलती है मध्य प्रदेश में। टोटल छह जिलों से होके, धार, उज्जैन, रतलाम, मंदसौर, भिंड, मुरैना से। और आगे ये आ, साउथ की तरफ टर्न करती है और उत्तर प्रदेश में यमुना में मिल जाती है। राजस्थान और मध्य प्रदेश के बीच में ये बॉर्डर बनाती है यमुना में शामिल होने से पहले। ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें थी इसकी जो मध्य प्रदेश से रिलेटेड ही बताई, अदरवाइज इसका काफी ज्यादा डिटेल है। आगे राजस्थान में जाते हैं हम जब, महाभारत में भी इसका जिक्र है, चंबल नदी का महाभारत में जिक्र है। नेक्स्ट रिवर देखते हैं हम, तापी या ताप्ती रिवर। कौन सी है? तापी या ताप्ती रिवर। एक एक करके सबको डिटेल में पढ़ेंगे। जैसा कि एक प्रोसेस बना लीजिए, पैटर्न बना लीजिए कि क्या पढ़ना है, इंपॉर्टेंट क्या है, कहाँ से निकलती है, कहाँ जाके मर्ज होती है, कितनी सहायक नदियां हैं, कितने जिले हैं, इस तरीके से पढ़ना है आपको, तो फिर ये समझ में आ जाएगा। आप फिर मैप के साथ पढ़ेंगे तो अच्छे से ध्यान में रहेगा। तापी या ताप्ती रिवर, इसका ओरिजिन कहाँ से है, कहाँ से ओरिजिनेट होती है, इसका उद्गम स्थल कहाँ है? बैतूल जिला है, बैतूल, यहाँ से ये ओरिजिनेट होती है ताप्ती रिवर। बैतूल में है मुल्ताई रीजन, कहाँ से? मुल्ताई रीजन है बैतूल जिले में, वहां से ओरिजिनेट होती है। दो नदियों के बीच में बहती है, जैसा अभी हमने पढ़ा नर्मदा बह रही है अनूपपुर से इधर, और इधर दूसरी साइड कौन सी जा रही है? गोदावरी। गोदावरी और नर्मदा, इन दोनों नदियों के बीच में बहती है ये ताप्ती रिवर। इसकी जो टोटल लेंथ है अराउंड 725 किलोमीटर है, और ये नर्मदा के पैरेलल में बहती है, जैसा हमने देखा है अभी, देखिए नर्मदा के पैरेलल में है, लेकिन ये कहाँ पे पैरेलल में है? खंडवा और बैतूल में। बैतूल से और खंडवा यहाँ तक ये नर्मदा के पैरेलल में फ्लो करती है। ताप्ती रिवर है मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, यहाँ पे महाराष्ट्र का जैसे मैंने बताया आपको अमरावती ये विदर्भ रीजन है, तो मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और आगे ये गुजरात में चले जाती है। ये भी आगे जाकर गल्फ ऑफ खंबात है, उसमें जो अरेबियन सी में है वहां पे मर्ज होती है, वहां तक इसका कन्फ्लुएंस है।
ये एक तरीके से जियोलॉजिकल देखा जाए, ज्योग्राफिकल देखा जाए तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि कौन सी नदी मध्य प्रदेश का सदर्न बाउंड्री फॉर्म करती है, दक्षिणी जो सीमा है वो कौन सी नदी बनाती है, तो मध्य प्रदेश का ये सदर्न बाउंड्री जो बनाती है ये ताप्ती रिवर बनाती है। अब इसकी ट्रिब्यूटरीज की बात कर लेते हैं, कौन-कौन सी ट्रिब्यूटरीज हैं इसको थोड़ा सा डिटेल में देख लेते हैं। देखिए इसकी जो ट्रिब्यूटरी है ताप्ती रिवर की, पूर्णा है, गिरना है, आनेर है और बोरी है। ये कुछ इंपॉर्टेंट है जो इसकी ट्रिब्यूटरीज है। नेपानगर, मुल्ताई और बुरहानपुर ये तीन इंपॉर्टेंट सिटी हैं। नेपानगर, मुल्ताई और बुरहानपुर, नेपानगर, मुल्ताई और बुरहानपुर ये तीन इंपॉर्टेंट सिटीज हैं जो तापी नदी के किनारे बसी हुई है। इसको डॉटर ऑफ सूर्य भी कहा जाता है, इसको डॉटर ऑफ सूर्य भी कहा जाता है। किसको? ताप्ती नदी को। अब एक बार देख लीजिए इसको वापस से, कहाँ से निकलती है? बैतूल जिले से निकलती है ताप्ती। मध्य प्रदेश में बैतूल जिला है, वहां से निकलती है। मुल्ताई तहसील है बैतूल जिले में, मुल्ताई रीजन की जो बात कर रहे थे हम, तो ये मुल्ताई तहसील है मध्य प्रदेश में, और यहीं पे इसका उद्गम स्थल है। इसकी यहाँ पे पूजा भी की जाती है ये पवित्र होली रिवर। और ये कहाँ पे है? ये रीजन है जो सतपुड़ा में है, जो सतपुड़ा माउंटेन रेंज है उस पे स्थित है। आगे जाके ये खंबात की खाड़ी में मिल जाती है। खंबात की खाड़ी में हमने पढ़ ही लिया। इसकी जो इम्पोर्टेंट ट्रिब्यूटरी है जो पूछ लिया जाता है वो है पूर्णा की सबसे प्रधान उपनदी इसकी ट्रिब्यूटरी कौन सी है, वो है पूर्णा रिवर है। पूर्णा रिवर है ये, ये भी मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र में बहती है और ये ताप्ती की ही ट्रिब्यूटरी है। एक और जो इम्पोर्टेंट चीज है इसके बारे में, देखिए इसका जिक्र है कई जगह पे है, कई मान्यताओं में इसका जिक्र है। तो थाईलैंड में भी, थाईलैंड में भी इसी नाम से है ताप्ती रिवर, क्योंकि इसका कई जो पौराणिक मान्यताएं हैं उसमें जिक्र है और उसी वजह से थाईलैंड में भी जो एक रिवर है उसका नाम ताप्ती किया गया है।
इसका जिक्र है जो आपको महाभारत में मिल जाएगा, स्कंद पुराण में और भविष्य पुराण में इस रिवर का जिक्र है, ताप्ती रिवर का। ये कुछ इसके बारे में इंपॉर्टेंट चीजें थी। मध्य प्रदेश के जो जिले हैं वो तो हमने पढ़ ही लिए, बैतूल, बुरहानपुर, ये दो जिले हैं जहां से निकलती है। बैतूल और बुरहानपुर इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है कई बार। गुजरात के सूरत है, यहाँ तक इसका विस्तार है। इसके अलावा ये महाराष्ट्र से भी बॉर्डर शेयर करती है। इसकी कुछ इंपॉर्टेंट सहायक नदियां हैं जिनमें से मिंदोला, गिरना, पंजारा, वारू, बारी, बोरी, आनेर ये हैं। अदरवाइज महाराष्ट्र में इसकी काफी सहायक नदियां हैं। इसके एक और क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कई बार, इसके सात कुंड का क्वेश्चन पूछा जाता है। तापी के जो मूल स्थान है इसका मुल्तापी या मुल्ताई, वहां पे सात अलग अलग कुंड बने हुए हैं। एक है सूर्य कुंड, दूसरा जो है धर्म कुंड है, तीसरा है ये पाप कुंड है, चौथा है नारद कुंड है, इसके अलावा पांचवा है शनि कुंड है, छठा है ये कुछ नाग बाबा करके है, नाग बाबा कुंड है। इस तरीके से इसके सात कुंड हैं। एक ताप्ती कुंड और है, ये सात कुंड हैं इसके। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट जो रिवर है ये है सोन रिवर। नेक्स्ट रिवर कौन सी है? सोन रिवर है। नेक्स्ट जो है सोन। देखिए सोन रिवर है, ये कहाँ से ओरिजिनेट होती है? सोन रिवर ओरिजिनेट होती है अमरकंटक से, और अमरकंटक हम पढ़ चुके हैं कहाँ पे है? अनूपपुर जिले में। अनूपपुर जिले में अमरकंटक और मैकल रेंज, ये आपको याद हो गया होगा। तो जैसा हमने शुरू में नर्मदा पढ़ा था, नर्मदा रिवर यहीं से ओरिजिनेट होती है, उसी टाइम हमने पढ़ा था कि सोन रिवर भी यहीं से ओरिजिनेट होती है। इसको स्वर्ण नदी भी कहते हैं, सोन को स्वर्ण भी कहते हैं। इसकी टोटल लेंथ है 780 किलोमीटर के अराउंड इसकी टोटल लेंथ है। ये रिवर है अनूपपुर, शहडोल, उमरिया और सीधी, इन जिलों में बहती है। और देखिए यहां से और फिर ये आगे मर्ज हो जाती है गंगा रिवर में, गंगा नदी में मर्ज हो जाती है।
इस पे एक डैम है जिसका क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ये डैम भी इसी पे बना हुआ है। एक इंद्रपुरी बैराज है, उसका क्वेश्चन पूछा जाता है, वो भी इसी पे बना हुआ है। बनसागर डैम है, ये भी इसी पे बना हुआ है, सोन रिवर पे। अनूपपुर, शहडोल, उमरिया और सीधी जिले हैं, यहाँ पे ये फ्लो होती है। इसके बाद आगे गंगा में मर्ज कर जाती है सोन नदी है जो। इसको थोड़ा डिटेल से पढ़ लेते हैं, इनको आप अच्छे से पढ़िएगा क्योंकि क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाएगा। इसको सोनभद्र शिला के नाम से भी जानते हैं, सोन रिवर को। यमुना के बाद गंगा नदी साउथ साइड से जो मर्ज करती है, सदर्न जो ट्रिब्यूटरीज हैं उनमें सबसे बड़ी नदी है ये सोन नदी। आपको ध्यान में रखना है, सोन नदी गंगा को साउथ साइड से ज्वाइन करती है और यमुना भी साउथ से ज्वाइन करती है, तो यमुना के बाद दूसरी सबसे बड़ी नदी है। मध्य प्रदेश के अनूपपुर जिले में अमरकंटक के पास से निकलती है ये। और उत्तर प्रदेश, झारखंड एंड बिहार, बिहार में जो पटना जिला है वहां पे गंगा में मर्ज हो जाती है। इसका नाम सोन पड़ा, इसका नाम सोन क्यों पड़ा है? क्योंकि इस नदी के जो बालू है वो पीले रंग के हैं, सोने की तरह चमकते हैं। इसके बालू जो रेत है, एक्चुअली रेत, बालू रेत वो पीले रंग की, इसी वजह से वो पीला सोने की तरह चमकता है, इस वजह से इसका नाम सोन रिवर पड़ा है। और ये रेत पूरे बिहार में शहडोल, रीवा, इनमें जो कंस्ट्रक्शन है, मकान वगैरह बनाते हैं, उनके लिए काम में लिया जाता है इसका। इस नदी का जिक्र रामायण में भी है। इस पे एक पुल है, कोइलवर पुल, वो पूछ लिया जाता है कई बार आपसे, कोइलवर पुल कहाँ पे है, तो ये सोन नदी पे ही है। और इसका बंटवारे को लेके लंबे समय से विवाद रहा है। एक जनहित याचिका बोलते हैं जिसको आजकल कोई भी करता है, पीआईएल, वो पीआईएल भी दायर की गई थी पटना हाई कोर्ट में सोन नदी का जो बंटवारा है इसको लेके। और उसके बाद में केंद्र सरकार ने है जो एक जुडिशियल कमेटी बनाई थी, न्याय न्यायिक प्राधिकरण, जो न्यायिक न्यायाधिकरण गठन कर, करना बोलते हैं, वो बनाया था इस पे। अभी तक उसका कुछ हुआ नहीं क्योंकि बदलती रहती है सरकारें, हर जगह तो होता नहीं है। तो ये आप ध्यान रखिएगा। आन सोन ये इसके पूछे जाते हैं, डियरी आन सोन, इस पे बांध है ये, इनका क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कई बार आपसे एग्जाम में।
नेक्स्ट जो रिवर है वो है बेतवा रिवर। ये बहुत इंपॉर्टेंट रिवर है, इसका क्वेश्चन ज़्यादातर पूछा जाता है एग्जाम्स में, बेतवा नदी का क्वेश्चन। बेतवा नदी कहाँ से उद्गम होता है, इसका ओरिजिन कहाँ से होता है? बेतवा नदी का जो उद्गम है, ओरिजिन है, ये ओरिजिनेट होती है रायसेन जिले से, भोपाल के बॉर्डर में है इधर, ये रायसेन जिला है, यहाँ से होता है। देखिए ये इधर होशंगाबाद जिला है, होशंगाबाद के नॉर्थ में रायसेन है और इधर भोपाल के इधर रायसेन जिला है। यहाँ से बेतवा नदी का ओरिजिन होता है। तो बेतवा कहाँ से निकलती है? रायसेन जिले से। और रायसेन में भी ये कुबरा विलेज है, यहाँ से निकलती है। बेत्रावती रिवर भी कहा गया है, इसका पुराना नाम है वेत्रावती। इसका महाभारत में भी जिक्र है, जो महाभारत में हमने पढ़ा था चर्मण्यवती चंबल को कहा गया है, तो वहीं पे इसका भी जिक्र है बेतवा का भी। और ये यमुना की ट्रिब्यूटरी है। इसका जो टोटल लेंथ है अराउंड 480 किलोमीटर के अराउंड इसकी टोटल लेंथ है। मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में ये फ्लो करती है। इसकी जो डायरेक्शन है ये फ्लो करती है नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में, नॉर्थ ईस्ट में फ्लो करती है ये पूरे मध्य प्रदेश में। अब ये कहाँ कहाँ किन जिलों से निकलती है? ग्वालियर, भोपाल, टीकमगढ़ ये जिले हैं, इनमें फ्लो करती है। रायसेन के बाद देखिए भोपाल है, इधर से फिर ग्वालियर है, इन जिलों में ये फ्लो करती है। इसकी जो राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है, राइट बैंक ट्रिब्यूटरी कौन सी है? बीना है और सिंध है। ये दो इंपॉर्टेंट इसकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं। देखिए बीना है इसकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरी, सिंध जो है ये इसकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है। ये आपको ध्यान में रखना है बेतवा का। एक माता टीला डैम का क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में। माता टीला डैम वो किस नदी के, के पे है? तो बेतवा नदी पे ही है ये Mata Tila dam. Rajghat dam, Halali canal project या बांदिर कैनाल, ये सभी बेतवा पे ही है। भारत का पहला जो रिवर लिंक प्रोजेक्ट है, इंडिया का पहला रिवर लिंक प्रोजेक्ट वो कौन सा है? केन बेतवा।
Ken Betwa river link project India का पहला रिवर लिंक प्रोजेक्ट है। एक और है इंडिया की नेवी में शिप है एक, इसके नाम पे शिप आईएनएस बेतवा। ये बेतवा रिवर के सम्मान में ही उसका नाम रखा गया है आईएनएस बेतवा। इसको थोड़ा सा डिटेल में देख लेते हैं एक बार और। बेतवा नदी, अगर आपसे पूछा जाता है एग्जाम में कि वेत्रवती नदी किसका प्राचीन नाम है, तो बेतवा नदी का प्राचीन नाम है। मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश दो राज्यों में बहती है। यमुना की सहायक नदी है। मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में एक गांव है, विलेज है कुम्हारा, कुम्हारा विलेज है, वहां से निकलती है। और इससे निकलने के बाद, रायसेन से निकलने के बाद फिर ये भोपाल, then Bhopal के बाद में विदिशा, झांसी, ललितपुर, इन जिलों से होके बहती है ये। और जो बुंदेलखंड प्लेट्यू है, बुंदेलखंड प्लेट्यू की, बुंदेलखंड पठार की सबसे लंबी नदी है तो वो बेतवा ही है। अलग अलग तरीके से क्वेश्चन बनते हैं। बुंदेलखंड पठार की सबसे लंबी नदी कौन सी है? बेतवा है। और बेतवा नदी, जैसा हमने पढ़ा कि ये यमुना की सहायक नदी है, तो बेतवा नदी यमुना में कहाँ जाके मर्ज होती है? ये यमुना में मर्ज होती है हमीरपुर में। हमीरपुर में, हमीरपुर के पास में ये <clears throat> मर्ज हो जाती है। इसके फेमस और जो आर्ट कल्चर के हिसाब से देखा जाए तो दो इम्पोर्टेंट हिस्टोरिकल कल्चरल जो शहर हैं, नगर हैं, वो हैं बेतवा नदी पे। कौन से हैं? एक तो सांची, सांची बेतवा नदी के किनारे है, और दूसरा विदिशा। ये दो बेतवा नदी के ही किनारे पे है, सांची और विदिशा। सांची आप सभी जानते हैं, <clears throat> हमने पढ़ा हुआ है। सांची कहाँ है? सांची भी रायसेन जिले में ही है। सांची के स्तूप पढ़े होंगे आपने, ये रायसेन जिले में ही है। एक छोटा सा गांव है एक्चुअली, सांची नगर के पास एक पहाड़ी पे है ये, और बेतवा नदी के किनारे ही है। ये किसके लिए फेमस है सांची? बौद्ध स्मारक के लिए, बौद्ध स्तूप वगैरह के लिए फेमस है, जो थर्ड सेंचुरी के हैं उनके लिए है फेमस। बीना है, इसकी फेमस नदी है।
एक आला की लड़ाई, आला का हमने हिस्ट्री पढ़ी थी जब पढ़ा था, आपने पढ़ा होगा, उसकी में जो बैटल हुआ था उसमें भी इस रिवर का जिक्र है बेतवा का, कि यहाँ पे इस रिवर का जो रंग है वो लाल हो गया था उस बैटल की वजह से, ऐसा है। और बिना।